नमस्कार साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम 1 जनवरी 2022 का प्रथम शिफ्ट का पेपर लेके आए हैं, जिसमें आज हम पढ़ेंगे साथियों हिंदी। साथ ही सीटेट के पेपर में जो हिंदी पूछा गया है, आज हम इस वीडियो में सभी क्वेश्चनों को करने वाले हैं। साथियों, आपको बता दूं, हिंदी में एक गद्यांश पूछा जाता है और एक पद्यांश। साथियों, गद्यांश को आप पढ़ के इक्यानवे से लेकर निन्यानवे तक के क्वेश्चनों के आंसर देने हैं। ये आपके सामने गद्यांश है, गद्यांश को आप पढ़िए, उसके बाद में हम अपने क्वेश्चनों को करते हैं। दस सेकंड का आपके सामने टाइम दिया जा रहा है, गद्यांश को पढ़िए। साथियों, आपको बता दूं, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करें। जितने भी आपके जाने पहचाने वाले बहन भाई रिश्तेदार जितने भी आपके हैं, सभी को इस वीडियो को वहाँ तक पहुँचा दें, जिससे सभी आप लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। इससे पहले हम बाल विकास में शिक्षा शास्त्र, पर्यावरण, गणित और आपकी संस्कृत की वीडियो बना चुके हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया गया है, वहाँ पे आप जाके सभी को देख सकते हैं। साथियों, दिसंबर 2021 में और जनवरी 2022 में जो भी सी टेट के पेपर हुए हैं, सभी का वीडियो बनाकर इस चैनल पर डाल दिया है, आप देख सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 91 से। 91 में पूछा गया है, शून्य के बारे में कौन सा वाक्य सही है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है, इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों, 91 का करेक्ट आंसर ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, यानी शून्य मानव जनित आविष्कार है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बानवे। बानवे में पूछा है, संख्याओं के संदर्भ में कौन सी अवधारणा समझानी सबसे कठिन है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 92 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही 92 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी शून्य एक से छोटा है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 93। 93 में पूछा है, विश्व में किसने पहले पह, पहले पहल शून्य को संख्या के रूप में मान्यता दी। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 93 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी वह देश एक भारत है। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौरानवे। चौरानवे पूछा है, शून्य एक ही समय में एक अमूर्त विचार और एक वास्तविक विकसता है, वास्तविकता है का आशय है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 94 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों, 94 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी यह दिखाई गई दिखाई नहीं देता परंतु इसका अस्तित्व है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 95। 95 में पूछा है, शून्य की अवधारणा आने पर भी मनुष्य ने इसे बहुत समय तक संख्या क्यों नहीं समझा होगा। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 95 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही 95 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी मूर्त चीजों से शून्य की समृद्धता न होना।
आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 96। 96 में पूछा है किस शब्द में अब उपसर्ग का उपयोग नहीं हुआ है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 96 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 96 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी अवधि में। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 97। 97 में पूछा है इतिहास में किस प्रत्यय का प्रयोग किया जा सकता है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 97 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 97 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी एक प्रत्यय का। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 98। 98 में पूछा है वैज्ञानिक में वैज्ञानिक में मूल शब्द है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर अठानवे का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही अठानवे का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी ज्ञान। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर निन्यानवे। निन्यानवे पूछा है स्वतंत्र का संधि विच्छेद है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही निन्यानवे का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी स्व प्लस तंत्र, इसका सही संधि विच्छेद हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला। साथियों ये आपके सामने फिर से रिपीट हो गया है। क्वेश्चन नंबर 100 से लेकर 105 तक के पद्यांश आएगा। इसमें पद्यांश को ये आपके सामने है, ये 100 से लेकर 105 तक के क्वेश्चन देने होंगे। ये आपके सामने पद्यांश है, पद्यांश को पढ़िए। 10 सेकंड का टाइम दिया जा रहा है, उसके बाद में क्वेश्चन को करते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सौवा। इसमें पूछा गया है इस पद्यांश में मुख्यतः किसकी बात की गई है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सौ का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही सौ का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी धरती की। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ एक। एक सौ एक में पूछा गया है धरती पर आने वाले संकटों के लिए उपयुक्त शब्द नहीं है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही एक सौ एक का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी सिंधु। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ दो। एक सौ दो में पूछा है धरती को कौन डुबोना चाहता है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही एक सौ दो का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी अत्यधिक वृष्टि। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन। एक सौ तीन में पूछा है धरती अनमोल है भाव पद्यांश की किस पंक्ति से अभिव्यक्त हो रहा है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही एक सौ तीन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी मोल नहीं ले पाए उसको। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ चार। एक सौ चार में पूछा गया है सिंधु का पर्यायवाची शब्द नहीं है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर एक सौ चार का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही एक सौ चार का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी जलद। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 105। 105 में पूछा गया है निम्नलिखित में से भिन्न शब्द युग्म है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 105 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 105 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी भूचाल भूकंपों। आगे देख लेते हैं साथ ही क्वेश्चन नंबर 106, 105 तक हो गया, 106वां क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है यदि शिक्षक विद्यार्थियों को शब्दावली सीखने में मदद करना चाहते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा तरीका सबसे प्रभावशाली होगा? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 106 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 106 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी कहानियों और चित्रों का प्रयोग। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 107। 107 में पूछा गया है बहुभाषावाद शिक्षा का एक ऐसा संसाधन है जिसका उद्देश्य है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 107 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 107 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी शिक्षण अधिगम के लिए शिक्षार्थियों की भाषाओं का उपयोग करना। क्वेश्चन नंबर 107 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 108। 108 में पूछा गया है किसी पाठ्य सामग्री से कोई विशिष्ट सूचना निकालने के उद्देश्य से उस पाठ्य सामग्री के किसी अंश को बारीकी और गहनता के साथ पढ़ने का कौशल कौन सा अवबोधन कहलाता है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 108 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 108 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी आनुमानिक। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 109। 109 में पूछा गया है बहुबुद्धि के सिद्धांत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी बुद्धि भाषा के संबंधित है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 109 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 109 का करेक्ट आंसर ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, यानी भाषाई मौखिक बुद्धि। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 110। 110 में पूछा गया है इनमें से कौन से बहुभाषावाद के लाभ हो सकते हैं? फर्स्ट कहता है समृद्ध शब्दावली और प्रभावशाली भाषण। सेकंड कहता है अन्य संस्कृतियों के प्रति सहिष्णुता और सम्मान। तीसरा कहता है सममित रोजगार के अवसर। चौथा कहता है पारिभाषिक जागरूकता। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 110 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 110 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, जिसमें पहला, सेकंड और चौथा इसमें करेक्ट हो जाएगा, यानी पहला, सेकंड और फोर्थ इसमें करेक्ट हो जाएगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 111। 111 में पूछा गया है वाइगोत्स्की के अनुसार जब कोई बच्चा या बच्ची भाषा की भाषा की मदद से अपने स्वयं के कार्यों को निर्देशित करता है या करती है, लेकिन वह भाषा दूसरों के लिए श्रव्य नहीं है, इसके वाचन को क्या कहते कहेंगे? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 111 का करेक्ट आंसर क्या होगा?
साथ ही 111 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी आंतरिक भाषण। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 112। 112 में पूछा है भाषा विज्ञान की कौन सी शाखा संदर्भों में भाषा से जुड़ी है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 112 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही 112 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी उपयोगिता विज्ञान। आगे देख लेते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर 113। 113 में पूछा गया है शिशुओं में भाषा के विकास के संबंध में कथन अ और ब पर विचार करें। कथन अ दे रखा है शैशवावस्था से बच्चे की वाक नली एक वयस्क मानक की तुलना में जानवर की तरह अधिक होती है। कथन ब कहलाता है छः से बारह महीनों के दौरान एक बच्ची तरह तरह के बबलाना और दोहराव वाले बबलाना में संलग्न है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 113 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही 113 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, जिसमें अ और ब दोनों सही होंगे, यानी आपका अ भी सही होगा और इसमें आपका ब भी इसमें करेक्ट हो जाएगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 114। 114 में पूछा गया है एक बोली मानक बोली का दर्जा पाने के लिए निम्नलिखित चरणों से गुजरती है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 114 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही 114 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी चयन, संहिता करण और उद्देश्य का निर्धारण। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 115। 115 में पूछा है बोली के संबंध में कथन अ और ब पर विचार करें। कथन अ दे रखा है किसी देश के एक हिस्से में बोली जाने वाली विविध भाषाओं में से एक प्रकार जो क्षेत्रीय बोली के रूप में जानी जाती है। कथन ब दे रखा है एक समान शैक्षिक पृष्ठभूमि वाले लोगों द्वारा विविध प्रकार की उपयोग की जाने वाली भाषा में से एक प्रकार की बोली के रूप में जानी जाती है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 115 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही 115 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, जिसमें अ सही है और ब इसमें गलत हो जाएगा, यानी अ सही होगा इसमें ब इसमें गलत हो जाएगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 116। 116 में पूछा गया है पत्नी से जल्दी करो हमें देर हो जाएगी। आ, सहकर्मी से जाने का, सहकर्मी कहता है जाने का समय हो गया है, हमें बैठक के लिए देर हो जाएगी। आ, वरिष्ठ नियोक्ता से कहती है महोदय शाम के चार बज गए हैं और बैठक सवा चार बजे है, क्या आप हमें चलना नहीं चाहेंगे। भाषण में इस विभिन्नता को किस रूप में जाना जाता है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 116 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही 116 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी रजिस्टर।
आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह। एक सौ सत्रह में पूछा गया है, समूह वाद विवाद में भाग लेने के लिए भाषा शिक्षक एक शर्त रखता है कि समूह में चार विद्यार्थी कनिष्ठ वर्ग से तथा एक विद्यार्थी वरिष्ठ वर्ग से होना चाहिए, जो आवश्यकता पड़ने पर कनिष्ठ की सहायता कर सके और समूह निर्माण का वह विचार करके सिद्धांत पर आधारित है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 117 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 117 का correct answer option number second सही हो जाएगा, यानी वायोस्तिकी का सिद्धांत कहलाता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 118। 118 में पूछा गया है, समूह प्रस्ता प्रस्तुति के दौरान यदि किसी विद्यार्थी के द्वारा अनुचित व्यवहार प्रदर्शित किया जाता है तब एक अध्यापक होने के नाते आप क्या करना चाहेंगे? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 118 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 118 का करेक्ट आंसर ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, यानी इससे बात करेंगे। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 119। 119 में पूछा है, सामान्यताओं मान सॉरी मान्यताओं का वह समूह जो इस बात की व्याख्या करता है कि भाषा संरचनाओं या नियमों का समूह है, किस रूप में जाना जाता है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 119 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 119 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी संरचनात्मक उपागम का। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 120। 120 में पूछा गया है, संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण के संबंध में कथन अ और ब पर विचार कीजिए। कथन अ दे रखा है, शिक्षक की भूमिका सामान्यतः वाचन के लिए मॉडल होने के बजाय एक संसाधन या मॉनिटर की है। कथन ब कहता है, शिक्षार्थियों को सीखने के व्यक्तिवादी उपागम के आधार पर कक्षा की गतिविधियों में भाग लेना चाहिए। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 120 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 120 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, जिसमें अ ऑप्शन नंबर ब यानी अ सही होगा इसमें और ब इसमें गलत हो जाएगा। साथ ही हिंदी से जितने भी क्वेश्चन बनते थे हमने इस वीडियो में सभी क्वेश्चनों को कंप्लीट किया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।